कि Mayyat Ka Deedar Karne Ke Liye WhatsApp वगैरह की वीडियो इस्तेमाल कर सकते कि नहीं। सवाल ये है कि mayyat यानी एक शख्स फ़ौत हो गया तो अब कोई किसी दूर दराज इलाके में है, वो उसको देखना चाहता है, तो व्हाट्सएप से उसकी फ़ोटो लेके या वीडियो लेके किसी को दिखाया जा सकता है कि नहीं। तो देखिए, इसके बारे में तफसील हो सकती है और इसकी कई सूरत बन सकती है। मसलन पहली सूरत ये है कि ये मरने वाला शख्स ऐसा है जो तस्वीर को या वीडियो को हराम समझता रहा हो। जैसे कि बहुत सारे उलमा का कहना है कि वीडियो या फ़ोटो हराम है, किसी भी सूरत में जायज़ नहीं है। ये जो हम प्रोग्राम कर रहे हैं इसको भी कुछ लोग हराम और नाजायज़ समझते हैं। तो शेख अल्बानी रहमुल्लाह, शेख बिन बाज़ रहमुल्लाह, ऐसे बहुत सारे उलमा हैं जो बिल्कुल इसको हराम समझते हैं, इसकी कोई गुंजाइश नहीं देते। तो अगर कोई ऐसा शख्स फ़ौत हो गया जो मुफ्ती था और इस तरह का उसका फतवा था कि ये हराम है और नाजायज़ है और ज़िंदगी में कभी वो कैमरे के करीब नहीं गया, कभी उसने फ़ोटो नहीं लिया, तो मरने के बाद भी उसकी फ़ोटो नहीं ली जा सकती। या कोई मुफ्ती ना हो, आम आदमी हो, लेकिन वो ऐसे फतवे से मुतमईन था कि फ़ोटो वगैरह नहीं लेना चाहिए, वीडियो वगैरह नहीं बनाना चाहिए, वो अगर फ़ौत हो गया तो उसकी भी वीडियो नहीं बना सकते और ना उसकी फ़ोटो ले सकते हैं। ये पहली चीज़ है। दूसरी बात ये कि अगर कोई शख्स फ़ोटो को जायज़ ही समझता रहा हो, वीडियो को जायज़ ही समझता रहा हो, लेकिन उसने वसीयत कर दिया हो कि मेरे मरने के बाद मेरी कोई तस्वीर नहीं बननी चाहिए, मेरे मरने के बाद मेरी वीडियो कोई नहीं लेगा, मेरी तस्वीर कोई नहीं लेगा, अगर ये वसीयत किसी ने कर दी है तो उसके मरने के बाद भी उसकी तस्वीर नहीं ली जा सकती है, उसकी वीडियो नहीं बनाई जा सकती है। तो ये दूसरी सूरत है कि एक आदमी जाए तो समझता था, लेकिन उसने वसीयत कर दिया, यानी उसने पाबंदी लगा दिया, उसका जिस्म है, उसका हक है, उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ आप उसका फ़ोटो नहीं ले सकते, आप उसकी वीडियो नहीं बना सकते। तीसरी शक्ल यह है कि एक आदमी वीडियो को, तस्वीर को जायज़ समझता है और उसने कोई वसीयत भी नहीं किया, फ़ौत हो गया, तो उसके मरने के बाद उसके रिश्तेदारों को या किसी को दिखाने के लिए वीडियो या फ़ोटो भेजा जा सकता है, इसमें हरज की बात नहीं। लेकिन यहाँ पर भी एक शर्त है कि उसके वारिसीन इजाज़त दें तो, उसके वरसा के इजाज़त के बगैर नहीं। जैसे एक शख्स फ़ौत हुआ, उसके बच्चे बेटे हैं या बेटियाँ जो भी हैं, उनकी परमिशन के बगैर उसका फ़ोटो नहीं ले सकते। अफसोस की बात है कि आज हमारे यहाँ सबके हाथ में मोबाइल है, तो अगर किसी के यहाँ mayyat होती लोग फ़ोटो खींचना शुरू कर देते हैं, उनको इसका एहसास नहीं कि कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं। आप बगैर इजाज़त के किसी भी शख्स की, चाहे वो ज़िंदा हो या मुर्दा हो, उसकी फ़ोटो आप नहीं ले सकते हो। ज़िंदा है तो उसकी इजाज़त ज़रूरी है और फ़ौत हो गया है तो उसके वरसा की इजाज़त ज़रूरी है। तो ये जो तीसरी शक्ल मैंने आपके सामने बताई है, इसकी गुंजाइश भी तब निकल सकती है जब वरसा उसकी इजाज़त दे, लेकिन ये भी सिर्फ उसी वक्त तक के लिए बस, यानी किसी को देखना था देख लिया, मसला ख़त्म। अब ये नहीं कि वो वीडियो बना के या तस्वीर लेके हमेशा के लिए उसको यादगार बना दें और कहीं नशर करें, इधर उधर फैलाएं, इसकी इजाज़त तो वरसा के कहने पर भी नहीं दी जा सकती है, इसकी गुंजाइश नहीं निकलेगी चाहे वरसा उसके राज़ी ही क्यों ना हो। इसलिए एक आदमी फ़ौत हो गया है तो उसके भी हुकूक होते हैं, हमें उसकी हक तलफ़ी नहीं करना चाहिए और उसकी शान में किसी तरह की भी कोई गुस्ताखी नहीं करना चाहिए। ये बहुत बड़ा मसला है कि एक आदमी आज फ़ौत होता है, लोग उसकी वीडियो या तस्वीर बनाने में ज़रा भी नहीं हिचकिचाते और उसको ना सिर्फ वीडियो लेते हैं, फ़ोटो लेते हैं, बल्कि दुनिया भर में उसको फैलाते हैं। बहुत गलत बात है, इसकी क़तअन कोई गुंजाइश नहीं है। बल्कि मैं समझता हूँ कि हर शख्स को अपने घर वालों को सबको ये वसीयत कर देना चाहिए कि हमारी वफ़ात के बाद हमारी कोई वीडियो नहीं बननी चाहिए, हमारी कोई तस्वीर नहीं बननी चाहिए, क्योंकि अब इसकी ज़रूरत नहीं है। देखिए, वीडियो और तस्वीर ये असलन हराम है। उलमा ने जो इसकी गुंजाइश दी है वो सिर्फ इस हद तक जब इसकी ज़रूरत हो, तो ज़रूरत नहीं है। तो एक आदमी फ़ौत हो गया है, इस दुनिया से जा चुका है, तो अब उसके लिए ना उसको ज़रूरत है ना आपको ज़रूरत है, तो क्यों ऐसा करेंगे? इसलिए बिला ज़रूरत ऐसा नहीं करना चाहिए। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।